हाई नमस्कार किसान भाई ओ आपका एक बार फिर स्वागत है मारे खेते किसान यूटूब चैनल में तो आज मैं एक और नई वीडियो लेकर आ गया हूँ आपके पास तो इस वीडियो में हम बात करेंगे धना की बुआई का लेकिन उससे पहले हम धना के साबत दाने को आगे फिर इसके बाद हम इसके उपर सिमेंट की कोटिंग करेंगे तो देखते रहें इस वीडियो को और किसान भाईयो में इसका रिजल्ट भी इस वीडियो में बना लूँगा यानि कि 30 दिन वाद क्या रिजल्ट मिलता है 30-35 दिन वाद जो भी कंडिशन होगी धना की व च Whoo यह देखिए किसान भाईयो रोको फंगी साइड हम इसमें मिला रहे हैं और इसमें टेक्निकल की बात करें तो आपको थायो फैनेट मिठाइल सत्तर पती सत डवलू पी फॉर्म में यह टेक्निकल है यह देखिए किसान वाई हो इसमें आप हम मिला रहे हैं फिर इसके वाद हम सिमेंट की कोटिंग करेंगे तो आप देखते रहे हैं इस वीडियो को यह देखिए किसान वाई हो अल्ट्राटेक सिमेंट की कोटिंग करेंगे अब हम यह देखिए अच्छे से मिला के धना में और इसके उपर पूरी अच्छी कोटिंग हो जाएगी फिर इसके बाद हम धना को बोएंगे तो यह देखिए किसान वाई हो इस तरीके से आपको सिमे समेंट ले सकते हैं माई सेम का अल्ट्राटेक उचित लगे या आसानी से उपलब्द हो जाए तो आप उस समेंट को मिला सकते हैं तो यह देखिए दोने के उपर समेंट की कोटिंग हो चुकी है इसके बाद हम एक प्रैक्टिकल करें गे तो पानी में हम इस बिना कोटिंग वाले धने को डालेंगे और फिर ये कोटिंग वाले धने को डालते हैं तो ये देखिए बिना कोटिंग वाला धना पानी में तेर रहा है अब हम सिमेंट की कोटिंग वाले धने को डालते हैं ये देखिए तो ये पूरा धना डूब चुका है तो ये रहा प्र या और खाद को भी मिला लिया है यह आप देख सकते हैं अब हम इस धने को फेकते हैं तो यह देखिए अब हम खेत में जो है धने को फेक रहे हैं फिर इसके बाद हम खुला पानी छोड़ देंगे तो किसान भाइयो अब हम जमीन में देखते हैं धना जो है कैसे देख रहा है कैसा जो है धना फिक रहा है तो चलिए किसान भाइयो देखते हैं तो किसान भाइयो यह देखिए यूरिया देख रहा है और यह है धना आप देख सकते हैं मैंने तीर दिखाया हुगा है तीर की मदस से तो धना जो है अच्छा फिक रहा है हाथ की मदस से आप देखी सकते हैं तो इसमें अब हम खुला पानी छोड़ेंगे सिचाई करेंगे तो किसान भाई यो अभी तो यहां पर पानी चल रहा है यह आप देख सकते हैं यहां पर पानी चल रहा है और यहां पर हमने धना जो है फेका है फिर दीरे दीरे यहां भी हम पानी करेंगे सचाई करेंगे तो ये देखिए किसान वाई यो पानी हमने छोड़ दिया है और इसमें अब हम देखेंगे धने जो हैं डूबते हैं या नहीं और हमने पहले टेस्ट तो करी लिया है तो ये देखिए धने पूरे तरीके से पानी में डूब चुके हैं मिट्टी में दब जाएंगे यानि मिल जाएंगे तो आपको सिमेंट की कोटिंग कर लेना है फिर इसके वाद धना आपको फेक देना है फिर आप खुला पानी छोड़ सकते हैं तो धना जो है निकल आएगा ओगाएगा तो किसानवाईयों अब हम मिलते हैं करीब 30 से 35 दिन वाद फिर हम धने की ग्रोथ देगेंगे कैसी क्या बड़ी है तो किसानवाईयों मिलते हैं ये देखी किसानवाईयों हमने मसूर में धना को बोया है हाथ से फिक कर और ये हमने सिमेंट में की कोटिंग करके ये फिक कर बोया था और इसे करीब 30 से 35 दिन हो चुके हैं और ये धना इतना हो चुका है यानि मसूर के ब तो 35 दिन वाद धने की कंडिशन ऐसी है और इसमें हमने सचाई स्प्रिंक्लर से ना करकर फ्लेट पानी मतलब बहाओ के रूप में हमने पानी छोड़ा था जिससे धना के जो दाने है वो नीचे बैठ जाएं तैरे न तो इस बज़ाए से हमने सिवेंट की कोटिंग की थी सिवेंट ले पाथा तो उसकी वीडियो मैंने पहले बना ली है आप पहले स्टाटे में देख ली होगी आपने तो इसे 35 दिन हो चुके हैं तो अच्छी खासी धना की कंडीशन है और यदि किसान भाईयो आपकी मसूर जादा उगरती है तो आप धना भो सकते हैं धना अच्छा हो जाएगा तो किसान भाईयो ये छोटी सी जानकारी ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो पसंद आयो तो लाइक करें और अपने किसान मित्रों को जरूर सियर करें जिससे उनको भी ऐसी जानकारी मिल सके और यदि आप हमारी यूटूब चैनल पर नए आए तो चैनल को कल लिजे सस्क्राइब और पास में लगी बेल आइकन को दवा लिजे ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए तो किसान भाईयो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए सभी किसान भाईयों को मेरी तरफ से राम राम